आज हम लोग एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसका नाम है लॉ ऑफ डिमांड। ये बेसिकली अभी हम जो तैयार है ये ट्वेल्थ के जो विद्यार्थी हैं या जो बीए के विद्यार्थी हैं, ऐसे टॉपिक हर जगह पढ़ना होता है। अब इसी को आगे जैसे लॉ ऑफ डिमांड है तो लॉ ऑफ डिमांड को आगे कहा जाता है कि equi law of equi marginal utility से या लॉ ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी, जिसको हम लोग law of diminishing marginal utility कहते हैं, उससे भी डिमांड को हमें ड्रॉ करना होता है। लेकिन आज के जो क्लासेज में हम बेसिकली पढ़ेंगे कि लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है। पिछले के दो लेक्चर में आपको बताया था जिसमें डिमांड के बेसिक कंसेप्ट बताए थे, डिमांड शेड्यूल बताए थे, डिमांड कर्व बताए थे, और उसके अगले लेक्चर्स में हम लोग डिमांड फंक्शंस और डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड को चर्चा किए थे, डिस्कशन किए थे। और in today class I will discuss the law of demand, law of demand होता क्या है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं एकदम शुरू से। हमारी जो आज की टॉपिक है वो है लॉ ऑफ डिमांड। इसको हिंदी में कहते हैं मांग के नियम। क्या बोलते हैं? मांग के नियम। मीनिंग लिखिए सबसे पहले लॉ ऑफ डिमांड का, है ना। बेसिकली जो लॉ ऑफ डिमांड प्रोपाउंड किया गया है वो प्रोफेसर मार्शल के द्वारा अपनी प्रकाशित पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ ECONOMICS जो कि 1890 में पब्लिश्ड हुआ था। लेकिन लॉ ऑफ डिमांड क्या है, पहले इसको लिखते तब ज़्यादा क्लियर हो पाए। देखिए, law of demand states that, law of demand states that other things, other things remaining the same, other things remaining the same, if price of a commodity falls, quantity demanded increases and if price of a commodity rises, quantity demanded falls. सबसे पहली लॉ ऑफ डिमांड लिखने के लिए आता है। एक क्वेश्चन अगर दो नंबर का पूछे तो बहुत सफिशिएंट है। लॉ ऑफ डिमांड बता रहे क्या लिखेंगे हम, चूंकि हमें भी बता रहे हैं कि आप आंसर कैसे लिखेंगे, आंसर कैसे लिखेंगे अगर क्वेश्चन डेढ़ नंबर का हो, दो नंबर का हो। Law of demand states that other things remaining the same, जिसको अलग-अलग किताब लिखते हैं इसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसको हम लोग कहते हैं सेटेरिस पैरेबस। क्या बोलते हैं? कहीं कहीं पूछता है what is ceteris paribus. Ceteris paribus का मतलब होता है other things remaining the same. अब ये other things remaining the same क्या होता है उसको भी बताएंगे। पहले समझिए, law of demand states that other things remaining the same, if price of a commodity falls quantity demanded increases, and vice versa भी कह सकते हैं, हम पूरा लिख दिए हैं। And if price of a commodity rises quantity demanded falls. और अंत में लिख दीजिएगा thus we conclude that there is an inverse relationship, negative relationship between price and quantity demand. ये क्लियर हो गया। आगे इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसको हिंदी में लिख लीजिए, मांग का नियम यह बतलाता है कि, लिखिए मांग का नियम यह बतलाता है कि कॉमा अन्य बातें समान रहने पर, अन्य बातें समान रहने पर कॉमा यदि वस्तु के मूल्य में, यदि वस्तु के मूल्य में गिरावट होती है, यदि वस्तु के मूल्य में गिरावट होती है तो मांग बढ़ती है, और यदि वस्तु के मूल्य में वृद्धि होती है तो मांग घटती है, तो मांग घटती है। और इस प्रकार से मांग का नियम बतलाता है कि वस्तु के मूल्य और वस्तु के मांग में ऋणात्मक संबंध होती है। बस इतना ही लिखना है। लेकिन पहले भी समझिए, हम लोग आगे विस्तार से इसको लॉन्ग क्वेश्चन में करना है तो कैसे लिखेंगे। तो देखिए, हम आपको डिमांड फंक्शन में बताए थे कि demand is the function of price of X, price of related goods, income, taste बताए थे ना, और ई वाई डी, इस तरह से हम आपको बताए थे एन। तो हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि demand is the function of price, मतलब higher the price lower demand. ये नियम कब लागू होगा? जब प्राइस घटे और बढ़े, है ना, जब प्राइस घटे और बढ़े तब जो इसको अन्य फैक्टर्स है उसमें किसी तरह का परिवर्तन नहीं हो।
अन्य फैक्टर क्या है, देखिए ए जो आपका देख रहे हैं, जब प्राइस नियम कब लागू होगा, जब प्राइस बढ़ेगा या घटेगा तब ये price of related goods constant रहेगा, कंज्यूमर का इनकम कांस्टेंट होना चाहिए, टेस्ट भी में कोई चेंज नहीं होना चाहिए, एक्सपेक्टेशन में भी कोई चेंज नहीं होना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम में कोई चेंज नहीं होना चाहिए, पॉपुलेशन साइज में कोई चेंज नहीं होना चाहिए, मौसम में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। यानी कि ये क्या रहेगा, एज यूजुअल। क्या रहेगा, एज यूजुअल। तब नहीं प्राइस घटेगा तो डिमांड बढ़ेगा। जैसे मान लीजिए प्राइस बढ़ा, प्राइस बढ़ा, लेकिन साथ ही साथ अगर इनकम भी बढ़ गया तो नियम लागू नहीं होगा। तो नियम लागू कब होगा, तो इसका रहता है other things remaining the same, है ना। Other things remaining the same का मतलब हुआ प्राइस के अलावा जो अदर फैक्टर्स हैं वो एज यूजुअल रहेंगे, उसमें किसी तरह का परिवर्तन नहीं होना चाहिए। इसको क्या बोलते हैं, सेटरिस पैराबस। क्या बोलते हैं, सेटरिस पैराबस। तो सेटरिस पैराबस का मतलब other things remaining as usual, other things remaining the same. Clear. अब देखिए, जब कोई भी लॉ ऑफ ECONOMICS में पढ़ते हैं या कोई मॉडल को पढ़ते हैं तो उसका सर्टेन एजम्पशंस होता है। तो इसका सेकेंड पार्ट में लिखिए assumptions of law of demand. क्या लिखेंगे बाबू, assumptions of law of demand, assumptions of law of demand, मांग के नियम की मान्यताएँ, है ना, मांग के नियम की मान्यताएँ, है ना। लिखिए, क्या लिखिएगा, law of demand is based, law of demand is based on following assumptions. मांग के नियम निम्नलिखित मान्यताओं पर आधारित है। मांग के नियम निम्नलिखित मान्यताओं पर आधारित है। मांग के नियम निम्नलिखित मान्यताओं पर आधारित है। ठीक है, मांग के नियम निम्नलिखित मान्यताओं पर आधारित है। चलिए, देखिए इसको याद रखने का तरीका, हम्म, ये है ना, तो ए क्या, ए देखिए, ये याद है ना फंक्शन, तो ए कोई हमेशा एज यूजुअल रहना चाहिए। तो लिखिए पहला assumption, consumers income should remain constant, उपभोक्ता की आय में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। दूसरा लिखिए, there should not be change in taste and preference of the consumer, there should not be change in taste and preference of the consumer, उपभोक्ता की स्वाद एवं पसंद में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। या किसी किसी बुक्स में रहता है there should not be change in preference and taste of the consumer during the analysis of law of demand, है ना। तीसरा लिखिए, there should not be expectation to change the price in near future, there should not be expectation to change the price in near future, निकट भविष्य में वस्तु के मूल्य, निकट भविष्य में वस्तु के मूल्य में परिवर्तन की संभावना नहीं है या नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। उसके बाद लिखिए distribution of income is unchanged, आय का वितरण अपरिवर्तित है या परिवर्तित रहना चाहिए during the analysis of demand. और लिखो population size should remain as usual, population size should remain as usual, population size should remain as usual, जनसंख्या हमेशा की तरह रहना चाहिए, अपरिवर्तित रहना चाहिए, मौसम में कोई चेंज नहीं होनी चाहिए। ये सब है इसका assumptions of law of demand. ठीक है, अब नेक्स्ट लिखिए, क्या लिखिएगा, explanation of law of demand. क्या लिखेंगे, explanation of law of demand. तो वही शेड्यूल बनाइए, उसी से एक्सप्लेन कर देते हैं, जैसे कि बढ़ाए थे ना पिछले क्लास में कि क्या है। तो एक तरफ प्राइस है, एक तरफ जैसे कि यहाँ पे है ten eight six four two, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, ये डिमांड शेड्यूल ले लीजिए और इसका एक ग्राफ बना लीजिए, या सिर्फ डाय-, सिर्फ डायग्राम भी बना सकते हैं। जैसे दो चार छः आठ दस, दो चार छः आठ दस, यहाँ हम लोग प्राइस लेते हैं पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, यहाँ क्वांटिटी है, ठीक है। तो प्राइस दस है, डिमांड कितना का है, पाँच है। देखिए प्राइस पाँच है, सॉरी प्राइस आपका दस है, डिमांड कितने का है, पाँच का है। तो इस तरह से मिला लीजिए, हम बताए भी थे। फिर इसी तरह से दस है, कब, जब आठ है, छः है, तो इस तरह से मिला लीजिए। ये आपका एक यहाँ है, इस तरह से देखिए ये आपका क्या है, ये जो है ना, यही आपका डिमांड कर्व है, नाम दे सकते हैं, ठीक है। अब इसको एक्सप्लेन करना है। देखिए हम क्या देख रहे हैं, पहले समझ लो इसको कि जब देख रहे हैं कि जब प्राइस दस है तो डिमांड कितने का, पाँच है। जब प्राइस दस रुपये से घटकर आठ रुपये हो जाता है, डिमांड भी बढ़कर पाँच से दस हो जाता है। फिर जब प्राइस आठ रुपये से घटकर छः रुपये हो जाता है, डिमांड बढ़कर दस से पंद्रह हो जाता है। फिर देख रहे हैं प्राइस छः से घटकर चार रुपये होता है, डिमांड इस तरह से बीस हो जाता है। फिर चार से दो तो डिमांड पच्चीस हो जाता है। इस तरह से हम देख रहे हैं कि दोनों में रिलेशन क्या है, इन्वर्स है, निगेटिव है, पहले भी बताए थे। अब इसी को लिखना है तो लिखो, in the above diagram In the above diagram when price of a commodity is rupees 10 per kg, ऐसे लिखिएगा, is rupees 10 per kg, comma quantity demanded is of 5 kg, quantity demanded is of 5 kg, full stop. When price fall from rupees 10 to rupees 8, rupees 10 to rupees 8, comma quantity demanded increases from 5 kg to 10 kg, from 5 kg to 10 kg, full stop. लिखिए similarly comma when price fall from rupees 8 to rupees 6, quantity demanded increases from 8 to sorry from 10 to 15, quantity demanded increases from 10 to 15, 10 to 15। फिर लिखिए इसी तरह से घटेगा, इन दिस वे, इस प्रकार से, in this way comma when price fall from, ये ऐसे लिखो, in this way when price fall to rupees 2, है ना, when price fall to rupees 2 quantity demanded increase to 25 KG, quantity demand increase to 25 KG. फिर नीचे लिखिए विद अबव एक्सप्लेनेशन या with above discussion we come to the conclusion that there is an inverse relationship between price and quantity demand. There is an inverse relationship between price and quantity demand. Hindi में लिख लीजिए, ऊपर के चित्र में जब वस्तु का मूल्य, जब वस्तु का मूल्य 10 रुपये केजी है तो उसकी मांग 5 केजी की है, तो उसकी मांग 5 केजी की है, फुल स्टॉप। जब वस्तु का मूल्य 10 रुपये से घटकर 8 रुपये प्रति केजी तक हो जाती है तब वस्तु की मांग बढ़कर 8 केजी से 10 केजी हो जाती है। उसी प्रकार जब वस्तु का मूल्य 8 रुपये से घटकर 6 रुपये प्रति केजी हो जाती है तो उसकी मांग, उसकी मांग 10 केजी से बढ़कर 15 केजी हो जाती है। इस प्रकार से जब वस्तु के मूल्य घटकर 2 रुपये प्रति केजी हो जाती है तो वस्तु की मांग बढ़कर तो 25 केजी तक हो जाती है, है ना। नीचे लिखिए, इस प्रकार से मांग का नियम बतलाता है कि या ऐसे लिखेंगे, ऊपर के व्याख्या से हम यह निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि, ऐसे लिखा अच्छा रहेगा, ऊपर की व्याख्या से हम ये निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि वस्तु के मूल्य और वस्तु के मांग के बीच क्या है, ऋणात्मक संबंध है, ऋणात्मक संबंध है। क्लियर? ये हो गया आपका लॉ ऑफ डिमांड। इसमें यहाँ एक और टॉपिक है जिसको हम लोग बोलते हैं exception to law of demand, exception to law of demand, law of demand के अपवाद। देखिए कुछ वस्तुएं ऐसी होती है या कुछ लोग ऐसे होते हैं जिसमें मा-, जिसके साथ मांग का नियम लागू नहीं होता है, या कुछ परिस्थिति वैसी होती है जिसमें मांग का नियम लागू आपका नहीं होता है। अब इसमें, इसमें दो प्रकार के लोग हैं, एक हैं वेबलेन साहब और एक है गिफेन साहब, दोनों ECONOMICS हैं। तो देखिए होता है क्या, कुछ जो इन्फीरियर गुड्स मतलब जो घटिया वस्तु है, इन्फीरियर गुड्स का मतलब लो क्वालिटी गुड्स होते हैं, देखते हैं कि जिसका दाम बढ़ने पर भी उसकी मांग बढ़ जाती है, क्योंकि उसके दाम बढ़ने पर भी वो सस्ता है रदर देन अदर गुड्स से, इसलिए उसका डिमांड क्या होता है, बढ़ जाता है। और वेबलेन जो है वो लग्जरियस गुड्स मिलाने वाला भी क्वेश्चन पूछता है। वेबलेन जो है कहते हैं कि कुछ लग्जरियस आइटम ऐसा है जिसका दाम अधिक होने के कारण ही उसका मांग अधिक है। और कुछ समाज में लोग ऐसे ही होते हैं कि जो अधिक मूल्य वाली वस्तु होती है उसको ही वो पसंद करते हैं, अगर कहिएगा कि सस्ता सामान है तो पसंद नहीं करते हैं। That means समाज में कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने सोशल प्रेस्टीज को दिखाने के लिए महंगी सामान को पहन के मार्केट में आते हैं, है कि नहीं। तो जो मांग के नियम का अपवाद है उसमें जो ग्राफ है ना, उसका ग्राफ इस तरीके से बनेगा कि उसमें प्राइस और डिमांड में रिलेशन क्या होता है, पॉजिटिव हो जाता है। तो इसको चलिए मैं डिस्कशन कर देता हूँ, इसका हम पीडीएफ भेज देंगे। जिसको पीडीएफ नहीं मिला है आप इस नंबर पर eight two nine two one seven nine three six zero PDF देंगे, exception to law of demand, बाकी हम एक्सप्लेन कर दिए हैं, है ना। Eight two nine two one seven nine three six zero पर मांगे में दे देंगे। कोई बच्चे जो पढ़ते हैं, जो नहीं पढ़ते कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम लोग exception to law of demand का पीडीएफ से थोड़ा इसको चलिए ले चलते हैं, आते हैं लेके। Exception to law of demand, ठीक है।
ये तो गिवन है, एक वैलेंस गुड्स होगा। अब एक है ना कि यदि हम बताए थे कि यदि लगता है कि भविष्य में किसी खास वस्तु का जो बहुत ज़रूरी है उसका दाम और बढ़ेगा, उसका दाम और बढ़ेगा, और अभी भी उसकी दाम बढ़ चुकी है, तो बढ़े हुए दाम पर भी उसका डिमांड मार्केट में बढ़ जाता है। ऐसा कोविड में हुआ था, आलू, प्याज, चावल, दाल, आटा सबका दाम बढ़ रहा था, फिर भी उसका डिमांड बढ़ रही थी, क्योंकि लग रहा था कि भविष्य में इसका दाम और बढ़ेगा। दूसरा है कि इसेंशियल और नेसेसरी प्रोडक्ट, जैसे देखते थे बहुत सारे मेडिकल्स दवाओं का, जैसे विक्स का प्राइस काफ़ी थोड़ा प्राइस बढ़ गया था, थोड़ा सा प्राइस बढ़ गया था सिचुएशन अलग होने के कारण, और वो काफ़ी ज़रूरी था कोविड के टाइम में, सांस मतलब सांस वगैरह लेने के लिए, वो इनहेल करने के लिए लेते थे, उसका उपयोग करते थे, इसलिए उसके बढ़े हुए प्राइस पे उसका डिमांड बढ़ गया था। उस समय कोई लॉ ऑफ डिमांड आपका लागू नहीं हो रहा था। उसके बाद है यदि हमारी इनकम में वृद्धि होती है और प्राइस बढ़ती है तो भी हमारा डिमांड बढ़ जाता है, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, है ना। तो लेकिन लग्जरियस गुड्स के केसेज में भी अगर उसका प्राइस बढ़ती है तो इसका यूज करने वाले हाई इनकम ग्रुप के लोग होते हैं, उसका डिमांड बढ़ता है, घटता नहीं है। कंज्यूमर्स नेगलेक्शन, अगर कंज्यूमर अगर सिर्फ जैसे मान लिया कोई सामान आप लाने जाते हैं तो प्राइस नहीं देखते हो, प्रोडक्ट जैसे डाबर का सामान हो या कोई ब्रांडेड वस्तु है तो उसका वो कहते नहीं हमको यही ब्रांड वाला चाहिए, अगर दाम अधिक भी हो गया तो वो ही खरीदते हैं, है ना। और इफेक्ट, डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट, जैसे जैसे एडवर्टीजमेंट करते हैं तो जैसे वो हीरो हीरोइन एक्ट्रेस वो महंगी सामान पहने हुए हैं तो भी लोग पहनना पसंद करते हैं। तो that means कि सारे केसेज में आपका लॉ ऑफ डिमांड लागू आपका नहीं है। कंज्यूमर के टेस्ट बदल गया, प्रीफरेंस बदल गया, फैशन के कारण भी आपका बढ़े हुए दाम पर भी मार्केट में डिमांड क्या होता है, बढ़ जाता है। क्लियर? तो ये सारे चीज़ों के कारण आपका जो है डिमांड बढ़ जाती है। तो ये था मांग का नियम। I think मांग का नियम आप सभी को समझ में आया होगा। अगले क्लास में हम लोग मिलेंगे तो टाइप्स ऑफ डिमांड पर डिस्कशन करेंगे।